इस वीडियो में दोस्तों हम लोग बात करेंगे SAREGAMA इंडिया लिमिटेड के बारे में, जिसके ऊपर हमें काफ़ी सारे कमेंट देखने को मिल रहे हैं कि कंपनी के आज के दिन क्वार्टर टू के नंबर्स आने वाले हैं तो उनको डिस्कस किया जाए। तो कंपनी ने दोस्तों अपने क्वार्टर टू के नंबर्स की अनाउंसमेंट ड्यूरिंग मार्केट आवर्स में जस्ट अभी कर दी। तो चलिए देखते हैं SAREGAMA इंडिया के नंबर्स कैसे रहे। तो सबसे पहले बीओडी के आउटकम की बात करें तो कंपनी ने दोस्तों सिर्फ और सिर्फ अपने क्वार्टर टू को लेकर अनाउंसमेंट करी along with the limited review reports. इसके अलावा अंदर कोई भी अनाउंसमेंट नहीं है। तो डिविडेंड, बोनस या फिर स्प्लिट के रिगार्डिंग हमें कोई भी आउटकम देखने को इस बार नहीं मिल रहा है। तो चलिए देखते हैं SAREGAMA इंडिया के इस बार के कंसोलिडेटेड नंबर्स कैसे रहे। तो डिटेल्स आपके सामने है और सारे figure already rupees in lakhs में मेंशन है, हम लोग इन करोड़ में डिस्कस करने वाले हैं। क्वार्टर टू की अर्निंग से वन की, देन लास्ट ईयर का क्वार्टर टू का डेटा हमें थर्ड कॉलम में देखने को मिलेगा। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ आप इस चैनल को भी सपोर्ट करें सिर्फ और सिर्फ सब्सक्राइब बटन को प्रेस करके। तो लास्ट ईयर क्वार्टर टू में कंपनी का जो रेवेन्यू था वो 172 करोड़ का था, वो इस बार क्वार्टर टू में काफ़ी अच्छा ग्रो हुआ है और रेवेन्यू 241 पे आ गए। तो साल दर साल बेसिस पे काफ़ी अच्छी अपसाइड है। क्वार्टर वन में कंपनी का रेवेन्यू 205 था, वो इस बार 241 पे आ गया। तो Q on Q basis plus Y on Y basis दोनों ही जगह काफ़ी अच्छी अपसाइड देखने को मिली। और मार्केट अनुमान की बात करें यानी कि एस्टिमेट की, जो कि था 213 करोड़ का, तो मार्केट एस्टिमेट बिल्कुल हमें बीट होते हुए देखने को इस बार मिल रहे हैं। देन उसमें आप अदर इनकम ऐड करेंगे तो आएगी टोटल इनकम, जो कि ईयरली 185 करोड़ से 254 पे आ गई, क्वार्टरली 217 से 254 पे। तो क्वार्टर प्लस ईयरली दोनों जगह इनकम कंपनी की बढ़ी है। देन अगर एक्सपेंसेस की बात करें तो इनकम बढ़ी तो खर्चे भी 119 से 195 पे आ गए ईयरली, क्वार्टरली 166 से 195 करोड़ पे। तो जिस तरीके से इनकम बढ़ी, कंपनी के एक्सपेंसेस भी क्वार्टर प्लस ईयरली हमें बढ़ते हुए देखने को मिल रहे हैं। देन डिस्कस करते हैं कंपनी को टोटल प्रॉफिट या loss for the period after all the adjustment कितना हुआ। तो लास्ट ईयर क्वार्टर टू की अगर बात करी जाए तब कंपनी की जो टोटल प्रॉफिट थे वो अप्रॉक्सीमेटली दोस्तों 47 करोड़ के आसपास के थे, वो इस बार थोड़े से डाउन है और प्रॉफिट कंपनी के 44 करोड़ पे आ गए और क्वार्टरली 37 से प्रॉफिट 44 पे आ गए। तो मिक्स तरीके के रिजल्ट है, साल दर साल बेसिस पे करीबन 3 करोड़ की आपको एक डाउन साइड देखने को मिली और क्वार्टर ऑन क्वार्टर कंपनी के प्रॉफिट करीबन आपको 7 करोड़ के करीबन बढ़ते हुए देखने को मिल रहे हैं। तो मिक्स तरीके की परफॉर्मेंस है और मार्केट का जो प्रॉफिट को लेकर अनुमान था वो 41 करोड़ का था, जो कि प्रॉफिट इस बार 44 पे। तो मार्केट एस्टिमेट बिल्कुल इस बार बीट हुए हैं as per the revenue and profit both. Same reflection EPS में देखने को मिलेगा, ईयरली प्रॉफिट डाउन है तो ईपीएस भी 2.50 से 2.33 पे आ गया, क्वार्टरली प्रॉफिट बढ़े तो 1.92 से थ्री थ्री। तो जिस तरीके से प्रॉफिट हुए सेम हमें ईपीएस में रिफ्लेक्शन देखने को मिल रहा है। तो ओवरऑल ईयरली परफॉर्मेंस कुछ खास नहीं है, but Q one Q basis पे ग्रोथ है और मार्केट का जितना भी अनुमान था, जितने ब्रोकर्स का एवरेज एस्टिमेट था, उसको कंपनी के नंबर्स ने बीट किया। अगर मार्केट के रिएक्शन की बात करें तो आप देख सकते हैं, आप अभी फ़िलहाल अगर बात करी जाए तो कंपनी के शेयर प्राइस में एक साढ़े तीन परसेंट के करीबन की एक गिरावट देखने को हमें बिल्कुल मिल रही है और फिलहाल पाँच सौ अट्ठारह रुपये पे शेयर आपको ट्रेड करता हुआ देखने को मिल रहा है। तो आपका सारेगामा इंडिया के कितने शेयर्स हैं कमेंट सेक्शन में बिल्कुल बताएं। तो मिलते हैं किसी और वीडियो में किसी और अपडेट के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।